जिस वक्त पूरी दुनिया रूस पर हावी हो रही है, जिस वक्त रूस को यूक्रेन से सेना पीछे खींचनी पड़ रही है, ठीक उसी वक्त भारत के करीबी साथी रूस ने एक बार फिर भारत से बड़ी मदद मांगी है। पश्चिमी देशों ने गुट बनाकर रूस को आर्थिक तौर पर बर्बाद करना शुरू कर दिया है। रूस पर महीनों से कड़े प्रतिबंध लगे हुए हैं। इसी के चलते रूस अब धीरे धीरे दम तोड़ता जा रहा है। ऐसे में रूस के सामने अपने दोस्त भारत से मदद मांगने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। एक रिपोर्ट की माने तो रूस ने भारत सरकार को ऐसे प्रोडक्ट्स की लिस्ट भेजी है जो उसके मुख्य सेक्टर से जुड़े हुए हैं। इन प्रोडक्ट्स की संख्या पांच सौ से ज्यादा है। रूस की तरफ से कार, aircraft और ट्रेन के पार्ट्स की डिलीवरी की एक लिस्ट भेजी गई है। अपनी चरमराती अर्थव्यवस्था को डूबने से बचाने के लिए रूस के पास अब भारत से मदद मांगने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। आपको बता दें कि भारत के लिए भी रूस की ये रिक्वेस्ट फायदेमंद हो सकती है। सूत्रों की माने तो भारत व्यापार बढ़ाने का इच्छुक है और रूस की ये लिस्ट इसमें मददगार साबित हो सकती है। हालांकि भारत की कुछ कंपनियों ने संभावित पश्चिमी प्रतिबंधों की चिंता भी जताई है। आप जानते ही हैं कि अगर भारत रूस की मदद करता है तो पश्चिमी देश और वहां का मीडिया भारत के पीछे हाथ धोकर पड़ जाएगा। ये लगभग वैसा ही होगा जैसे रूस से सस्ता तेल खरीदने के दौरान हो रहा है। पश्चिमी देश खुद तो रूस से तेल खरीद रहे हैं, लेकिन भारत पर सवाल उठा रहे हैं। पश्चिमी देशों की मीडिया भारत के खिलाफ झूठा एजेंडा चला रही है। वैसे इस विदेशी मीडिया को भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर मुंहतोड़ जवाब भी दे रहे हैं। बहरहाल रूस की इस रिक्वेस्ट पर भारत की तरफ से अभी कोई जवाब नहीं आया है। जाहिर सी बात है कि भारत को इसके परिणामों के बारे में सोचकर चलना होगा, इसका कोई कूटनीतिक रास्ता भी निकालना होगा। भारत को अगर इस डील से कुछ फायदा होगा तो इस पर निर्णय भी लिया जा सकता है। आप जानते ही हैं कि युद्ध के दौरान लगातार भारत रूस के साथ खड़ा रहा। भारत ने युद्ध को तो सही नहीं कहा, लेकिन रूस के खिलाफ किसी भी वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया।